ये एक जबरदस्त कॉमेडी वेब सीरीज है जिसके फोर एपिसोड देखकर आप हंस हंस कर बेहोश हो जाओगे। कहानी एक किलो बदमाश कंपनी से आधा किलो गुंडे से उठाई गई है। इसमें हर फिल्म की तरह एक पुलिस वाला है जिसकी उसकी बीवी से नहीं बनती है। अब शाहिद गरीब घर से है, उसका बाप उसे स्टेशन पर छोड़कर भाग गया था। वहां उसे एक लड़का मिला और दोनों एक सेंकद में जिगरी दोस्त बन गया। अब शाहिद के दादा की पेपर कंपनी है जो बंद होगी, जिसे शाहिद बिकने से बचाना चाहता है। अब शाहिद पेंटिंग बनाने में एक्सपर्ट है। पुराने फिल्म की तरह रईस घर की लड़की उसकी प्रेमिका है। अब शाहिद नकली नोट छापता है, उसका चाचा नाना सब उसके पार्टनर बनते हैं। अब नोट के लिए पेपर चाहिए तो पेपर ऐसे चुराते हैं जैसे कबाड़ी की दुकान से रद्दी खरीद रहे हो। दूसरी तरफ इंस्पेक्टर विजय के के मेनन को ढूंढ रहा है। मेनन नकली नोट बनाता है, वो बार बार विजय को चकमा दे रहा, भाग रहा है। अब असली कॉमेडी शुरू होती है। राशि खन्ना रिजर्व बैंक में काम करती है। रिजर्व बैंक के सारे कर्मचारी खाली पीली बैठे हैं, बस राशि नकली नोट बनाने वाले को ढूंढ रही। राशि क्राइम ब्रांच ज्वाइन करती है, विजय के साथ घूमती फिरती है। अब शाहिद को वो नोट बनाने के पेपर मिलने लगते हैं। यहाँ तक चार एपिसोड की कहानी है। यहाँ तक आप इतना हंस चुके रहोगे कि आपकी हिम्मत नहीं होगी आगे और एपिसोड देखने की। एक्टिव शाहिद ने ऐसे की जैसे अभी अभी नींद से उठा हो। विजय और केके ने अच्छी की है। अमोल पालेकर और राशि बगैर मेकअप के गंदे लगे हैं, कास्टिंग घटिया है। मालेगांव से किसी को भी उठाकर शाहिद को दोस्त बनाया गया है। शो की क्वालिटी कमजोर है। मालेगांव की फिल्म की क्वालिटी भी इससे अच्छी होती है। डायरेक्शन घटिया है। राज डिके ने जितनी भी फिल्में बनाई वो नहीं चली थी, तो फैमिली मैन कैसे चली, क्योंकि उसमें गालियां थी और 14 साल की लड़की के एडल्ट सीन थे। इस वेब सीरीज के एडिटर ने 70 लाख रुपए चार्ज किए हैं। इससे अच्छा अगर मालेगांव से किसी बाल काटने वाले को लाते तो वो दस हजार में इससे जबरदस्त एडिटिंग कर देता। कुल मिलाकर ये बॉलीवुड की कम और मालेगांव की फर्जी ज्यादा लगती है। नोट छापना इतना हलवा है तो राज और डिके भाई आप डायरेक्शन से पैसा कमाना छोड़कर खुद का नोट छापने का कारखाना क्यों नहीं खोल देते। इस कहानी पर पहले फिल्म बनने वाली थी। बॉलीवुड का रावण सैफ ने 2015 में इसे रिजेक्ट किया था क्योंकि सैफ को हैप्पी एंडिंग से नुकसान हुआ था। फिर ये कहानी शाहिद के पास गई। शाहिद ने एडवांस लेकर राज और डिके को फाइव साल लटकाया। फिर 2020 में शाहिद घर पर पड़ा था तो ये कहानी को वेब सीरीज में कन्वर्ट कराकर बनाई गई।
शाहिद ने 55 करोड़ लिए, विजय ने 20 करोड़ और राज डिके ने 25 करोड़ लिए तो कुल मिलाकर 200 करोड़ में ये मालेगांव की कॉमेडी वेब सीरीज बनी जिसे देख पब्लिक जोर जोर से हंस रही है। चार एपिसोड की रेटिंग टू स्टार।